Hello everyone, welcome in my YouTube channel Maths Friend and now we are going to start exercise 9.5 and question number fifth. देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में क्या है, show that three x plus seven whole square minus eighty four x is equal to three x minus seven का होल स्क्वायर। तो देखो बेटा ये कौन सी साइड होगी, लेफ्ट साइड, और ये कौन सी होगी, right side, left hand side और ये राइट हैंड साइड आ गई। अब हम सबसे पहले जब सॉल्यूशन करेंगे इनका तो हम कौन सी साइड लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड। कौन सी साइड लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड हम ले रहे हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड है थ्री एक्स प्लस सेवन का whole square minus eighty four x, ये आ गया बेटा। अब देखो ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है हमारे पास, क्या होता है A plus B whole square की आइडेंटिटी बेटा, A square plus B square और प्लस में टू ए बी। इस आइडेंटिटी का यूज करते हुए हम इसमें करेंगे, ए हमारे पास कितना है थ्री एक्स और बी कितना है सेवन, तो जहां ए आए वहां थ्री एक्स रखना है, बी आए वहां सेवन। तो ए स्क्वायर मतलब थ्री एक्स का स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब सेवन का स्क्वायर और प्लस टू ए, ए की वैल्यू थ्री एक्स, बी की वैल्यू कितनी है सेवन और माइनस के एट्टी फोर एक्स। समझ आया बेटा? देखो आप मोटी सी बात यह है कि भाई एक्स जो ए है ना ये हमारे पास थ्री एक्स है और बी कितना है हमारे पास सेवन, तो जहां भी हम ए कहेंगे वहां पर रखेंगे थ्री एक्स, जहां बी कहेंगे वहां कितना रखेंगे सेवन। ये बात जो है अपने माइंड में रखनी है। तो ये आ जाएगा नाइन एक्स स्क्वेयर या थ्री एक्स स्क्वेयर ही रखो अभी इसको, three x square plus seven square और प्लस ये कितना हो जाएगा टू थ्री जा सिक्स, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, प्लस के फोर्टी टू एक्स और ये कितना आ गया माइनस के एट्टी फोर एक्स। तो ये हो जाएगा थ्री एक्स का होल स्क्वायर प्लस में सेवन का स्क्वायर और ये प्लस के फोर्टी टू एक्स और माइनस के कितने आगे एट्टी फोर, तो माइनस के ज्यादा है, कितने ज्यादा है फोर्टी टू एक्स हो गया। अब देखो ये अगर इसको ए है ये बी है तो इसको हम ये लिख दें थ्री एक्स का होल स्क्वायर प्लस सेवन का square minus two into three x into seven. देखो इनकी मल्टीप्लाई चेक करो, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, फोर्टी टू ये आ रहा है ना। तो A square plus B square minus two A B, किसका फॉर्मूला होता है A minus B whole square की आइडेंटिटी यही होती है। तो ए क्या है हमारे पास थ्री एक्स, बी क्या है हमारे पास सेवन, तो माइनस का टू है तो ए माइनस बी का क्या बन जाएगा होल स्क्वायर। तो अगर जो लेफ्ट साइड हमारी सोल्व होके आई है थ्री एक्स माइनस सेवन का होल स्क्वायर, यही क्या है हमारी राइट साइड है, तो इस इक्वल टू लिख देंगे आर एच एस। तो इसमें यही शो करना था कि एक साइड दूसरी साइड के इक्वल है, तो हमने लेफ्ट साइड को सोल्व किया तो क्या आ गई बेटा राइट साइड आ गई। तो लिख देंगे हैंस, क्या हैंस लिख देंगे कि भाई left hand side is equal to right hand साइड। ठीक है बेटा, सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में देखिए इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। हमारे पास क्या है, nine P minus five Q whole square plus one eighty P Q और इज इक्वल टू है ये nine P plus five Q का होल स्क्वायर। अब देखो इसको हम ले रहे हैं बेटा लेफ्ट हैंड साइड, कौन सी साइड ले रहे हैं, लेफ्ट हैंड साइड। तो ये है हमारे पास nine P minus five Q whole square और प्लस में कितना है one eighty P Q, left side ले ली। अब इसको ए माइनस बी का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी लगाएंगे। A minus B whole square किसकी इक्वल होता है, A square plus B square और माइनस में टू ए बी, ये होता है हमारे पास। अब देखो ए, ए हमारे पास नाइन पी है, बी हमारे पास फाइव क्यू, अ, क्यू है, तो A square mean nine P का whole square, B square, B square कितना है बेटा फाइव क्यू का whole square minus two into nine P और इंटू फाइव क्यू, ये आ गया। तो नाइन पी का होल स्क्वायर और प्लस में फाइव क्यू का होल स्क्वायर और माइनस टू नाइन जा एटीन और एटीन फाइव जा नाइन्टी पी क्यू। और ये कितना चल रहा था हमारे पास eight, one eighty P Q था ना, तो इसको भी साथ साथ ही चलने दो, वन एट्टी पी क्यू ये, ये आ जाएगा वन एट्टी पी क्यू। तो ये आ जाएगा नाइन पी का whole square plus five Q का होल स्क्वायर प्लस के नाइन्टी पी क्यू और माइनस के वन एट्टी पी क्यू, तो प्लस के ज़्यादा है, कितने ज़्यादा है बेटा नाइन्टी ज़्यादा हो गए, तो नाइन्टी पी क्यू। तो ये हो जाएगा, इसको हम ये लिख दें नाइन पी का whole square plus five Q का whole square plus two multiply by nine P multiply by five Q. तो A square plus B square plus two A B, किसका फॉर्मूला बन गया बोलो, ए प्लस में बी का होल स्क्वायर, तो nine P plus five Q का होल स्क्वायर। ये कौन सी साइड सोल्व होके आई है बेटा, लेफ्ट हैंड साइड, और राइट हैंड साइड भी कितनी है, यही है, तो ये लेफ्ट हैंड साइड जो सोल्व होके आ गई क्या किसके इक्वल आ गई, राइट हैंड साइड के। तो हम ये राइट कर देंगे क्या, left hand side is equal to right hand side. ये क्या आ गया हमारा आंसर आ गया कि हमने यही वेरीफाई करना था कि एक साइड दूसरी साइड के क्या होगी, इक्वल होगी। इसके साथ ये फर्स्ट और सेकंड पार्ट कंप्लीट होते हैं। पार्ट नंबर थर्ड, देखिए थर्ड पार्ट में क्या है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के थर्ड पार्ट, फोर अपॉन में थ्री एम माइनस थ्री अपॉन में four N whole square plus two M N is equal to sixteen by nine M square plus nine by sixteen N square. तो देखिए सोल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। हम सबसे पहले क्या ले रहे हैं, लेफ्ट हैंड साइड। कौन सी साइड ले रहे हैं, left hand side. Left hand side क्या है, four upon three M minus three upon में फोर एन का होल स्क्वायर प्लस में two M N, ये हो गया बेटा। तो देखो हमारे पास A minus B whole square की आइडेंटिटी है, क्या आइडेंटिटी है, A square plus B square और माइनस के टू ए बी, ये आइडेंटिटी है। ये इसमें हम क्या करेंगे, यूज करेंगे। तो हम इसको कर दें ए, ए हमारे पास फोर अपॉन में थ्री एम है और बी हमारे पास थ्री अपॉन में फोर एन है। तो A square mean four upon में थ्री एम का square plus B square three upon में फोर एन का whole square minus two into A, A की वैल्यू फोर अपॉन में थ्री एम और बी की वैल्यू कितनी है थ्री अपॉन में फोर एन, और ये प्लस में क्या चल रहा है टू एम एन। देखो बेटा इसमें फोर से फोर कैंसिल, थ्री से थ्री कैंसिल, तो फोर अपॉन में three M whole square plus three upon में फोर एन होल स्क्वायर, और ये कितना आ जाएगा माइनस के टू एम एन और प्लस के कितने हो जाएंगे टू एम एन, माइनस के प्लस के क्या हो गए, कट हो गए। अब देखो इसका होल स्क्वायर है तो फोर बाई थ्री एम का होल स्क्वायर क्या लिख सकते हैं हम, सिक्सटीन अपॉन में नाइन एम स्क्वायर हो जाएगा, और इसका स्क्वायर ओपन करेंगे तो बेटा थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का सिक्सटीन और ये एन स्क्वायर। और अगर देखा जाए तो यही तो क्या थी हमारी राइट हैंड साइड, तो हम क्या कर देंगे hence left hand side is equal to क्या आ गई राइट हैंड साइड। ये क्या आ गया बेटा हमारा आंसर आ गया। Question number five part fourth. देखिए फोर्थ पार्ट में क्या है बेटा, four P Q plus three Q whole square minus four P Q minus three Q whole square is equal to forty eight P Q square. अब देखिए इसमें क्या करेंगे, अब इसको दो तरीके से कर सकते हैं, या तो इसमें A square minus B square की आइडेंटिटी लगाओ, इसको ए मानो इसको बी, या ये पहले बन रहा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर इससे ओपन कर देंगे, और ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर इससे ओपन कर देंगे, तो दोनों ही तरीके से आप कर सकते हो। तो देखो हम इसको सोल्व कर रहे हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर आइडेंटिटी से और ए माइनस बी के होल स्क्वायर से आइडेंटिटी से। तो देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर किसके इक्वल होता है बेटा, A square plus B square plus में टू ए बी, और ए माइनस बी का होल स्क्वायर इक्वल होता है A square plus B square minus two A B. अब मैंने ये दोनों क्यों लिखी आइडेंटिटी बेटा, क्योंकि दोनों ही ये इसमें यूज होगी। कैसे, अब इसमें तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर यूज हो जाएगी, इसमें ए माइनस बी का होल स्क्वायर। ए हमारे पास क्या है four P Q plus three Q, और बी हमारे पास क्या है, बी हमारे पास क्या है थ्री क्यू, और ए क्या है हमारे पास फोर पी क्यू। तो देखो ये यूज कर रहे हैं A plus B whole square, तो ए स्क्वायर मतलब फोर पी क्यू का whole square plus B square, तो इसका मतलब थ्री क्यू का होल स्क्वायर प्लस टू into four P Q और into three Q, A square plus B square और प्लस में टू ए बी। इसी तरह माइनस है, बड़ी ब्रैकेट लगा लो बेटा, ये क्या, क्या लिखते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो इसमें ये आइडेंटिटी यूज कर दे, A square four P Q का whole square plus B square three Q का whole square minus two A B, तो two into four P Q और इंटू थ्री क्यू, ये हो जाएगा, ब्रैकेट क्लोज कर दो। अब देखो ये कितना हो जाएगा, sixteen P square Q square ये हो जाएगा, और ये हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन क्यू स्क्वायर और टू फोर जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, और ये आ जाएगा पी और क्यू स्क्वायर आ गया बेटा, माइनस ब्रैकेट लगी रहने दो अभी, ये हो जाएगा sixteen P square Q square plus nine Q square और टू फोर जा एट और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ये आगे माइनस के twenty four P Q square. Step समझ में आया बेटा? इसमें A plus B whole square की आइडेंटिटी यूज की है, इसमें A minus B whole square. अब देखो ब्रैकेट को ओपन कर देंगे अब इस स्टेप में, sixteen P square Q square plus nine Q square plus twenty four P Q square, bracket के बाहर माइनस तो अंदर के साइन चेंज हो जाएंगे, तो हो जाएंगे माइनस के sixteen P square Q square minus के नाइन क्यू स्क्वायर और plus twenty four P Q square, plus के sixteen P square Q square minus के sixteen P square Q square plus के नाइन क्यू स्क्वायर माइनस के नाइन क्यू स्क्वायर। अब देखो प्लस के ट्वेंटी फोर और प्लस के ट्वेंटी फोर, तो कितना हो जाएगा forty eight P Q square, और यही हमारी क्या है, राइट साइड है, यही हमारी क्या है, राइट साइड। तो लिख देंगे hence left hand side is equal to right hand side. ये क्या आ गया हमारा आंसर आ गया। यही चीज हमने प्रूव करनी थी कि भाई ये दोनों साइड क्या है, इक्वल है, तो हम लेफ्ट हैंड साइड को लेके चले थे, जिससे कि क्या आ गई हमारे पास राइट हैंड साइड। अब देखिए फिफ्थ पार्ट, फिफ्थ पार्ट में क्या है, ए माइनस बी ब्रैकेट में ए प्लस में B plus B minus C B plus C plus C minus A और सी प्लस ए। तो इसमें बेटा जब हम इसको सोल्व करेंगे तो इसमें लेफ्ट हैंड साइड ले रहे हैं, कौन सी साइड ले रहे हैं, लेफ्ट हैंड साइड। इसमें है ए माइनस बी और ए प्लस बी और प्लस ये क्या है, बी माइनस सी और बी प्लस में सी, ये कितनी है प्लस सी माइनस ए और ये कितनी हो जाएगी सी माइनस ए और ये कितनी हो जाएगी सी प्लस में ए।
ये ले ली हमने लेफ्ट हैंड साइड, ये क्या ले ली, लेफ्ट हैंड साइड। अब देखो इसमें, इसमें और इसमें, तीनों में, इसमें, इसमें और इसमें हमारे पास एक आइडेंटिटी है, कौन सी, एक ब्रैकेट प्लस की हो एक माइनस की हो, कि A minus B A plus B, तो इसको लिख देंगे हम A square minus B square. तो पूरे क्वेश्चन में ये आइडेंटिटी यूज हो रही है, इसमें भी, इसमें भी और इसमें भी। तो इसमें आ जाएगा, ये तो सीधे ए बी में ही है, तो इसको खोलेंगे तो ये आ जाएगा बेटा ए स्क्वायर माइनस में B square, B minus C B plus C क्या आ जाएगा, बी स्क्वायर और माइनस सी स्क्वायर, और ये क्या हो जाएगा बेटा कि C square minus A square. अब देखो प्लस का ए स्क्वायर माइनस का ए स्क्वायर, प्लस का बी स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर, माइनस का सी स्क्वायर प्लस का सी स्क्वायर, तो आंसर क्या आ गया, जीरो। अब जीरो आ गया, जीरो ही हमारी क्या थी, राइट साइड थी, तो इज इक्वल टू क्या लिख दिया, आर एच एस। तो लिख देंगे hence L H S is equal to R H S. और यही हमें क्या करना था, शो करना था कि भाई दो साइड दे रखी थी तो हम लेफ्ट हैंड साइड लेके चले थे और ये किसके इक्वल होगी, राइट हैंड साइड के। तो ये जो क्वेश्चन है बेटा, हर आइडेंटिटी का जो इसमें यूज हुआ है मैंने उसको राइट किया है हर क्वेश्चन में, और क्वेश्चन को बहुत ही ईजी बनाया है। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। तो आप इस तरह से और भी क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं। थैंक्स टू ऑल बेटा।